असलाम वालेकूम आज हम बनाने वाले हैं सूजी के गुलाब जामून जिसे बनाने के लिए हम सबसे पहले शुगर सीरप बना कर रेडी कर लेंगे शुगर सीरब बनाने के लिए इस कप से मैंने एक कप भर कर पानी लिया है पानी को हमें अच्छे से बॉल कर लेना है अब हम इसमें दो कप शकर एट करेंगे एक कप पानी और दो कप शकर एट करना है पाउच अमच हम इसमें थोड़ी सी हरीलाईची का पाउडर एड़ कर देते हैं और इसमें मैंने केसर भी डाला है यह ऑप्शनल है अगर आपको डालना है तो आप डाल सकते हैं थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं और फूल फ्लेम पर इसको हमें बॉयल होने देना है एक तार की हमें चाशनी बना कर रेड़ी करना है तो देखिए एक तार की चाशनी हमारी बन कर रेड़ी हो चुकी है इस वक्त हम गैस की फ्लेम को बन कर देंगे और इसको साइट में कर देंगे तो गुलाब जमन का डो होता है उसको बनाना हम स्टार्ट करते हैं जिसके लिए मैंने दो कप दूद लिया है धो कप दूद को हमें अच्छे से उबाल लेना है जब यह बॉयल हो जाए तब हम इसमें इलाइची पाउडर एंट कर देंगे इलाइची का पाउडर एंट कर दें अब हम इसमें दो बुन रोज वाटर या फिर रोज एसंस के आड़ कर देंगे हम ये रोज और इलाइची के फ्लेवर में बना रहे हैं जो के बहुत ही मज़े का बनने वाला है दो कप दूद लिया था और एक कप मैंने रवा लिया है तो फिल्म को लो कर देंगे और थोड़ी थोड़ी करके हमें इसमें सूजी आड़ करते जाना है और इसको मिक्स करते जाना है एक साथ सूजी आड़ नहीं करना है वना गुटलियां पर जाएगी और जो आपका ये डो है रवे का खराब हो जाएगा तो देखे सारी सूजी को मैंने अट कर दिया है अब इसको लो फ्लेम पर मिक्स कर देंगे ये डो की शकल में आ चुका है गैस को अब हम बंद कर देते हैं और इसको एक प्लेट में निकाल देते हैं तो सूजी का जो हमने डो बनाया था मिक्स्चर बनाया था इसको प्लेट में निकालने के बाद थंडा होने का वेट नहीं करना है अगर आपको बहुत जादा गरम लग रहा है तो आप इसको कटोरी की बैक साइट से या फिर स्पून से मिक्स कर सकते हैं अभी पर हलका हलका ग कर लोंगी ताकि जब हम रोल करेंगे गुलाब जामुन को तो इसमें क्रैक्स ना आय तो अच्छी तरीके से इसको जो है मिक्स कर लेना है थोड़ा सा इसमें हाफ टीस्पून या फिर पाउच अमश के करीब घी भी आट करेंगे घी एट करके इसको मिक्स कर लेंगे अब यह दो हमारा बनकर रवे का डेड़ी हो चुका है स्माल-small पार्ट लेंगे इस तरीके से उर रोल कर देंगे तो देखें बिल्कुल भी क्रश नहीं है गुलाब जामुन हमारे अच्छे से बनकर रेडी होये है तो सारे गुलाब जामुन हमसी तरीके से बना लेंगे अगर आपके गुलाब जामुन में क्रैक्स आ रहे हैं तो आप हातों को धो ले धोने के बाद बनाए हातों पर घी होने की वज़े से उसमें अक्सर क्रैक्स आ जाते हैं तो सारे गुलाब जामुन बना कर अगर आप रख रहे हैं तो वह सूख सकते हैं जिसके व लगा लें उसके उपर जिससे वह सुखेंगे नहीं अगर सूख जाएंगे तो इक कड़क हो जाएंगे और फ्राय करते वक्त सकते हैं या तो फिर आप एक गुलाब जामुन बनाते जाए और ओल में फ्राय करते जाएं तो आप अच्छे से गरम कर लेना है तेल गरम हो जाए उसके बाद फुल फ्लेम रखते हुए ही हमें एक एक करके सारे गुलाब जामुन जो हमने बनाए है वो दाल देना है अगर आप लो फ्लेम पर गुलाब जामुन दालेंगे तो यह फट जाएंगे इसलिए हमें फ्लेम को हाई रखना है और जब हाई फ्लेम पर यह थोड़ एक जैसा कलर आए अगर आप चलाओंगे नहीं तो एक जगा डाक कलर आजाएगा और एक जगा लाइट कलर आजाएगा इस वज़े से हमें इसको हर तरफ से चलाते रहना है कंटीन्यू तो सारे देखें गुलाब जमून हमारे अच्छी तरीके इससे फ्राइ हो चुके हैं ब्राउन कलर के अब इस वक आपको एक चीज का खयाल रखना है कि गुलाब जमून आपके गर्मा गरम होने चाहिए और चाशनी आपकी हलकी गरम होनी चाहिए यानि के ना बिल्कुल ठंडी होनी चाहिए और ना ही बॉल की हुई चाशनी चाहिए वना गुलाब जमून आपके सारे बिखर जाएंगे तूट जाएंगे इस वज़े से गुलाब जमून को गर्मा गरम रखिए और चाशनी को हलका सा गरम रखिए तो वो बोल साइज में छोटा पड़ रहा था तो मैंने दूसरे बोल में इसको shift कर दिया है और सारे गुलाब जामून बनकर तयार है अब इसको हमें रख देना है सोख होने के लिए आप 6-7 घंटों के लिए भी रख सकते हैं मैं ओवरनाइट के लिए इसको रख दे रही हूँ और फ्रीज में नहीं आपको बाहर ही रखना है इसको कवर कर दे एक प्लेट से और इसको रख दे तो यह देखिए ओवरनाइट मैंने रखा था और गुलाब जामून अच्छी तरीके से सोख कर लिया है चाशनी को शुगर सीरफ को अच्छी से सोख कर लिया है और साइज में भी बड़ा हो चुका है तो यह खानी के लिए बिल्कुल तयार है आप इसको डिश में सर्फ कर ले और इंजॉय करे तो अभी मैं आपको सर्फ करके बताती हूँ कि यह कैसा लग रहा है और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल बटन को जरूर दबाईए क्योंकि बैल बटन को दबाने से ही मैं जो भी नेक्स रेसिपी दालूंगी उसकी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच तो देख सकते हैं कि कितने टैम्टिंग और टेस्ट में भूती टेस्टी हमारे सूजी के गुलाब जामून बनकर रेडी हो चुके हैं आप भी इसको जरूर ट्राइब कीजिए मेरे तरीके से और मुझे कमेंट करके बताना के आपके सूजी के गुलाब जामून कैसे बने अगर वीवर्स आपको मेए रेसिपेस पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे रेसिपेस को जरूर ट्राइ करें तो फिर मैं मिलते रहूंगे आपसे इसी तरह से नही नही रेसिपेस के साथ अला हाफेज